ये इस टाइप के क्वेश्चन लैडर वाले क्वेश्चंस कहलाए जाते हैं। जैसे सीढ़ी होती है ना, एक के बाद एक, जैसे आप देख रहे होंगे यहाँ भी एक लैडर आपको नजर आ रही है, कंटिन्यू आगे चल रही है, और यही सीरीज आपको इन्फिनाइट तक नजर आएँगी। और उसी तरह नीचे वाला भी एक लैडर का केस है और ये भी इन्फिनाइट तक चलने वाला है। हमको पता करना है इन दोनों केसेस के अंदर आर इक्विवेलेंट कितना होगा, बल्कि कंपेयर करना है फर्स्ट केस वाला आर इक्विवेलेंट को सेकंड केस वाले आर इक्विवेलेंट के साथ कंपेयर करना है। क्या आप इसको सॉल्व करेंगे या मैं बता दूं? खूब ध्यान से देखना। अच्छा, अगर मैं आपको बत-, बताऊं कि समंदर में से एक बोतल पानी निकालो तो समंदर के पानी में कितनी कमी होगी? कुछ भी नहीं। पहले समंदर का पानी अगर एक्स था तो बोतल भर पानी निकालने के बाद भी एक्स ही रहेगा। यही बात यहां चल रही है। अगर हम इस लैडर को देखें तो ये वन ओहम का रेजिस्टर यहां भी नजर आ रहा है, ये वन ओहम का रेजिस्टर यहां भी नजर आ रहा है। इसका मतलब इतनी जो लिंक है ना, ये बार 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 रिपीट होने वाली है। ठीक है, अगर मैं ऐसा करूं, इस लिंक के अंदर से इतना पोर्शन बाहर निकाल दूं, मान लेते हैं कि ये आर ए बी के केस में, मान लेते हैं सर्किट ए बी के केस में R equivalent R A B के बराबर एक्स के बराबर है। मैं रिपीट कर रहा हूं, मान लेते हैं ये जो हमको सर्किट दिया गया, ये पूरा सर्किट का आर इक्विवेलेंट कितना आने वाला है, एक्स आने वाला है। ठीक है, मतलब जब मैं ये पूरे सर्किट को सॉल्व कर लूंगा तो मुझे सिर्फ एक रेजिस्टर मिलेगा जिसकी वैल्यू एक्स के बराबर होगी। अब अगर मैं ऐसा करूं कि इस सर्किट के अंदर से इतना पोर्शन निकाल कर सिर्फ इतना पोर्शन कंसीडर करूं, थोड़ा ध्यान दीजिए, यहां पे मैं लिख लूं वन ओहम का रेजिस्टर और नीचे की तरफ लिख लूं वन ओहम का रेजिस्टर, और यहां पे ना ये कंटिन्यू ब्रांच चलने वाली है, ये कंटिन्यू सीरीज आगे चलने वाली है ना। अच्छा, अगर मैं सिर्फ ये एक लिंक बाहर निकाल दूं तो ये जो, ये जो बचे हुआ पोर्शन है, क्या उसके इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस में कुछ फर्क आएगा? आइए और एक मरतबा मैं रिपीट करता हूं, अगर मैं ये वाला पोर्शन बाहर निकाल दूं, इतना पोर्शन बाहर निकाल दूं, तो ये जो बचा हुआ पोर्शन है उसके इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस में कुछ फर्क आएगा? अगर पूरे सर्किट का एक्स था तो ये बचा हुआ सर्किट का कितना होगा? एक्स ही होगा। मतलब क्या मैं यहां पर एक नया रेजिस्टेंस जिसकी वैल्यू एक्स हो ये लगा सकता हूं? मैं और एक मर्तबा रिपीट करता हूं, यस कमिंग प्लीज, और एक मर्तबा रिपीट करता हूं। हमने क्या बताया कि ये इन्फिनाइट लैडर का केस है, ऐसे बहुत सारे रेजिस्टेंसेस यहाँ लगे हुए हैं। अगर मैं उसमें से कुछ रेजिस्टेंस का पोर्शन बाहर निकाल दूं तो बचे हुए रेजिस्टेंस पे कुछ भी फर्क नहीं आएगा, इन्फिनाइट लैडर वाला केस है। अगर मैं ऐसा करूं कि इतने दो रेजिस्टेंसेस को बाहर निकाल दूं, ये जो बचा हुआ पोर्शन जो इन्फिनाइट तक जा रहा है, अगर पूरे का रेजिस्टेंस एक्स है तो ये बचा हुआ पोर्शन का रेजिस्टेंस कितना होगा? वो भी एक्स ही होगा। मतलब मैं इक्विवेलेंट सर्किट ऐसे ड्रॉ कर सकता हूं।
ये आमतौर पे समझ में नहीं आता है, इसलिए प्लीज़ थोड़ा सा ध्यान दें। ये पॉइंट ए है और पॉइंट बी है। क्या ये सर्किट कैसा बना आपको समझा? इसमें ये जो one X one ohm one ohm वाला पोर्शन ये आगे चलता जाएगा। कुछ बोल रहे काविश? ये सबको समझ गया?
आपने उसमें शायद कंप्रेस कर दिया।
हमने क्या किया, ये जो एक्स है ना, एक्स बोले तो क्या? एक्स बोले तो ए बी सर्किट का equivalent resistance. Yes coming. X बोले तो क्या? ये जो अगर मैं पूरे ए बी सर्किट को सॉल्व करूँगा तो कितना रेजिस्टेंस आएगा? एक्स के बराबर। अब मैं इस सर्किट के अंदर से ये पोर्शन बाहर निकाल रहा हूँ तो क्या ए बी सर्किट के अंदर कुछ फ़र्क आया? इसको मैं कैसे बताऊँ आपको? मतलब मान लीजिए कि यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है आर, यहाँ एक दूसरा रेजिस्टेंस है आर, यहाँ एक तीसरा रेजिस्टेंस है आर, ऐसे ही रेजिस्टेंस चल रहे हैं। कहाँ तक चल रहे हैं? इनफाइनाइट तक चल रहे हैं। अगर मैं उसमें से एक रेजिस्टर बाहर की तरफ़ निकाल दूँ तो ये जो बचा हुआ पोर्शन है उसका रेजिस्टेंस कितना होगा? जब ये सबको मिलाकर होने वाला रेजिस्टेंस, वही मिसाल है कि समंदर के अंदर से बाटली भर पानी निकाल दो तो समंदर के पानी में कुछ फ़र्क नहीं आता। तो अगर पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस एक्स है तो इतनी लिंक बाहर निकालने के बाद बचे हुए सर्किट का रेजिस्टेंस भी एक्स ही होगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है सबा? मतलब ये जो बचा हुआ पोर्शन है, क्या इसको मैं एक्स के नाम से लिख सकता हूँ? ठीक है, ये जो बचा हुआ सर्किट मैंने निकाल दिया आगे वाला, क्या उसको मैं एक्स के साथ रिप्लेस कर सकता हूँ? अब हम यहाँ पे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालने की कोशिश करेंगे। यही इस क्वेश्चन की ट्रिक है। आपको करना क्या है, जो पोर्शन रिपीट हो रहा है ना, उस सारे पोर्शन को निकाल दो और वहाँ एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस लगा दो, जिसकी वैल्यू कितनी होगी? सर्किट के इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस के बराबर। अगर सर्किट का रेजिस्टेंस एक्स है तो जो पोर्शन निकाला गया उसका रेजिस्टेंस भी एक्स ही होगा। अगर यहाँ के केस में मैं वाई कंसीडर करता हूँ, पूरे सर्किट का वाई, तो जो पोर्शन निकाला जाएगा उसका भी रेजिस्टेंस वाई के बराबर ही होगा। और कैसे होता है क्या ये समझा? ठीक है, अच्छा जी, अब ये सर्किट को सॉल्व करो। ये एक्स और ये वन ओहम का रेजिस्टेंस रेजिस्टर कौन से कॉम्बिनेशन में है? पैरेलल कॉम्बिनेशन के अंदर है। मतलब ये एक्स और वन ओहम के रेजिस्टर को निकाल कर मैं एक नया रेजिस्टर यहाँ पर लगा सकता हूँ, और वो रेजिस्टर्स की वैल्यू कितनी होगी? यहाँ पे एक नया एक रेजिस्टर है वन ओहम, और ये रेजिस्टर की वैल्यू कितनी होगी? X into one upon X plus one. ये दोनों पैरेलल में है। जब दो रेजिस्टर पैरेलल कॉम्बिनेशन में अटैच होते हैं तो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कैसे कैलकुलेट किया जाए? R one R two divided by R one plus R two, R one X R two one, R one R two divided by R one plus R two. ठीक है, अब जरा ध्यान दें, ये दोनों रेजिस्टर आपको नजर आ रहे हैं कौन से कॉम्बिनेशन में? ये दोनों रेजिस्टर सीरीज कॉम्बिनेशन में। मतलब मैं equivalent resistance of R A B को क्या लिख सकता हूं? पहला रेजिस्टेंस कितना? वन ओहम, और दूसरा रेजिस्टेंस कितना? X upon X plus one. क्या इतना समझा? ये क्या है? ये पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। ठीक है, और आर ए बी की वैल्यू हमने पहले ही कंसीडर की, कितनी है? जुनेद आपके बाजू कौन है? बेटे आप क्या कर रहे हैं? कुछ भी नहीं कर देना। हाँ बहुत अच्छे, इधर देखो, आर ए बी का वैल्यू कितना है? एक्स। आर ए बी मतलब क्या? ये पूरे सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस और उसकी वैल्यू कितनी है? मतलब आर ए बी की जगह पर क्या मैं एक्स निकाल सकता हूँ? X equal to one plus x upon x plus one. हमारी सारी कोशिश किस लिए है? एक्स फाइंड करने के लिए। एक्स बोले तो क्या? ए बी सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, बराबर? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो एक्स पता करेंगे, कैसे पता करेंगे? यहाँ भी एक्स है, तो पहले हम इस इक्वेशन को थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो x equal to cross multiply होगा one into x plus one, x plus one as it is, plus वाला x upon x plus one. यहाँ क्या किया मैंने? <clears throat> आइए क्रॉस मल्टीप्लाई किया, one into x plus one कितना होगा? X plus one, x into one कितना होगा? एक्स, और नीचे का नीचे x plus one into one x plus one. ठीक है, अब ये एक्स प्लस वन जाएगा इस तरफ तो कितना हो गया? X under the bracket of x plus one is equal to, बताइए एक्स और x, two x plus one. शायद मुझे ये करने की जरूरत नहीं है, मैं इसको एज इट इज लिखता हूँ। ये हो जाएगा x plus x plus one. इस ब्रैकेट को ओपन कीजिए, x into x x square, आगे बताइए x square plus x is equal to x plus x plus one. सही है, ये प्लस वाला एक्स और ये प्लस वाला एक्स कैंसिल हो जाएगा, क्या बचा? X square minus x minus one is equal to zero. क्या ये इक्वेशन कहीं देखी देखी है? क्वाड्रेटिक इक्वेशन, और हमको इसके रूट्स फाइंड करना है, यानी एक्स की वैल्यू पता करना है। कैसे पता करें? Minus b plus minus under root b square. जी क्या कॉमन लेंगे बेटे इसमें से? हाँ जी मैं समझ नहीं पा रहा, दोनों को जीरो कंसीडर करेंगे। अच्छा रूट निकालने का तो कैसे रूट निकालेंगे? अच्छा माइनस बी वाला ही बोल रहे हैं क्या आप? अच्छा मुझे लगा कुछ और बोल रहे हैं क्या है कि तो x square minus x minus one, तो सबको याद है ना फॉर्मूला माइनस बी, वो शायद, अ, टेंथ में चैप्टर भी था ना, हमारे जमाने में चैप्टर नंबर फोर था। क्या क्या कहते हैं उर्दू में, क्या कहते हैं उसको उर्दू में? लीनियर इक्वेशन कैसे बोलेंगे उसको? सो, जो भी बोलते थे याद भी नहीं आ रहा। सो, हम ना एक्स की वैल्यू पता करेंगे, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा? एक्स इज इक्वल टू बताइए minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. चलो वैल्यूज रखते हैं। बी का वैल्यू इस इक्वेशन में देखकर बताओ कितना है? माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस एज इट इज और ये आ गया minus one plus minus under root जी बी का वैल्यू कितना? माइनस वन का स्क्वायर Minus four times of A का वैल्यू कितना? वन और सी का वैल्यू कितना? Minus one divided by two times of A का वैल्यू कितना? वन। ठीक है जी, सॉल्व करते हैं तो एक्स कितना आया? माइनस माइनस प्लस, यहाँ के केस में हम हमेशा प्लस को ही प्रेफर करेंगे, plus under root minus one का square one minus minus plus four one जा फोर डिवाइडेड बाय टू, तो आपका एक्स का वैल्यू आ गया one plus under root five by two, one plus under root five by two. ये क्या आया? एक्स का वैल्यू, एक्स वैल्यू तो क्या? ऊपर वाले सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। तो क्या एक्स को मैं आर ए बी कह सकता हूं? R A B is equal to one plus under root five by two. क्या यहां तक सबको समझा? यही कहानी दोबारा रिपीट होगी। जब लैडर के केस आ जाए तो आप क्या कंसीडर करेंगे? कौन सा ब्रांच रिपीट हो रहा है? जो रिपीटर, जो रिपीट होने वाली ब्रांच है उसमें से एक को एज इट इज रखेंगे, बाकी ब्रांचेस को मिलाकर एक इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कंसीडर करेंगे, वही रेजिस्टेंस हमारे पूरे सर्किट का होगा। हमने कंसीडर किया कि इतने सर्किट का रेजिस्टेंस एक्स है तो पूरे सर्किट का भी कितना होगा? इसकी हमने इक्वेशन लिख लिया। यहाँ पे हमने लिखा एक्स और ये वन के पैरेलल में आ गया जैसे सर्किट है, क्योंकि जो ब्रांच रिपीट हो रही है उसको ध्यान में रखना है। और प्लीज ये बात मेंशन करें, नोट करें प्लीज, कि जब भी आप ब्रांच कंसीडर करेंगे तो पहले सर्किट में दो रेजिस्टर बसना चाहिए। जैसे अगर मैं ये वन ओहम को रख देता तो ये वन वन रिपीट हो रहा है, वन वन रिपीट हो रहा है, वन वन रिपीट हो रहा है, तो आप इसको रखकर इतने को एक्स कंसीडर नहीं कर सकते। सर्किट में कम से कम दो रेजिस्टर बसना चाहिए। मैं रिपीट कर रहा हूं, जैसे हमारा मेन काम आ, कौन सा लिंक रिपीट हो रहा है वो फाइंड करना है ना, तो अगर मैं ये वन ओहम का एज इट इज रख दूं, ये वन वन, ये वन वन, ये वन वन, तो ऐसा लिंक रिपीट हो रहा है, तो आप इतने पोर्शन को रखकर इसको एक्स कंसीडर नहीं कर सकते। क्या करना है आपको, सर्किट में कम से कम दो रेजिस्टर, तो ये दो को रखो, ये वन वन, ये वन वन, ये वन वन, ये वन वन, ऐसा रिपीट होगा। अब नीचे वाले सर्किट के अंदर जरा ध्यान दें, ये वन ओहम है और ये वन ओहम है, तो इतने पोर्शन को हम सर्किट के अंदर बाकी रखेंगे, और ये वन वन, ये वन वन, ये वन वन, ये पोर्शन रिपीट हो रहा है, तो हम क्या कंसीडर करेंगे कि ये बचा हुआ पूरा पोर्शन क्या है, मतलब हमारा सर्किट कैसे बन जाएगा। मुझे शायद, हाँ जी, ये point C as it is रखता हूँ, पॉइंट के बाद ये लाइन है, उसके बाद नीचे की तरफ एक रेजिस्टर है और यहाँ पे एक पॉइंट है पॉइंट डी, यहाँ पे एक रेजिस्टर है वन ओहम वाला। अब ये पूरे पोर्शन की जगह पर मैंने एक नया रेजिस्टर लगाया एक्स, वो कहाँ आएगा, वन के पैरेलल में या वन के सीरीज में, बल्कि चांस एक ही है, ये नीचे की तरफ लगा दो, कितना एक्स, नहीं एक्स कैसे लगाएंगे, एक्स तो कंसीडर कर लिया ना, अब एक नया वेरिएबल लेंगे, कितना लेंगे, पूरे सर्किट का रेजिस्टेंस कितना होगा वाई, और ये बचे हुए लिंक का रेजिस्टेंस भी वाई ही होगा। ये समझा सबको? अब नहीं समझा, ठीक है। देखो, अगर मैं इतना पोर्शन हमारे सर्किट के अंदर से निकाल दूँ, ये वन और वन ओहम वाला पोर्शन निकाल दूँ तो बचे हुए सर्किट का रेजिस्टेंस कितना होगा? हमने कंसीडर किया है कि वो वाई है। अगर हम ये इन्फिनाइट लिंक के अंदर थोड़ा सा और ऐड भी कर दे, तब भी उसके रेजिस्टेंस में कुछ फ़र्क पड़ने वाला? तो पूरे सर्किट का भी वाई होगा और ये इतनी निकाले हुए सर्किट का भी वाई ही होगा। ठीक है आदिल? अब हम यहाँ इस इक्वेशन को सॉल्व करते हैं। मुझे यहाँ एक रजिस्टर लिखना चाहिए वन ओहम। ओके सो पूरे सर्किट का कितना है? पूरे सर्किट का कितना है? R C D is equal to Y ये हमने कंसीडर किया। चलो ये सर्किट को सॉल्व करते हैं। ये वन और ये वाई कौन से कॉम्बिनेशन में है? सीरीज़ में है। तो मैं यहाँ पर एक रजिस्टर बना देता हूँ, कितना है वो? वन ओहम का। और ये दोनों को मिलाकर एक नया रजिस्टर लगाता हूँ, कितना? वन प्लस वाई। क्यों कहा वन प्लस वाई? क्योंकि वो दोनों सीरीज़ अरेंजमेंट में है। अब जरा ध्यान दें, ये वन ओहम और ये वन प्लस वाई कौन से कॉम्बिनेशन में है? पैरेलल कॉम्बिनेशन में। जब हम इन दोनों को मिला लेंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? आर सी डी बराबर? सी डी के बीच का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा? वन ओहम और वन प्लस वाई का। आर वन आर टू दोनों पैरेलल में है। तो फॉर्मूला क्या है पैरेलल कॉम्बिनेशन का? R one R two upon R one plus R two मतलब वन इंटू बताइए one plus Y upon one plus one plus Y सही है? और ये आर सी डी एक्चुअल में है क्या? ये वाई के बराबर है। इसको सॉल्व करें, कितना हो जाएगा? One plus Y upon two plus Y. अब क्या होगा जी? क्रॉस मल्टीप्लाई तो कितना हो जाएगा? ये y को इससे मल्टीप्लाई करो तो कितना हो जाएगा? Y under the bracket of two plus y is equal to one plus y को मैं y plus one लिखता हूँ। ये कितना हो जाएगा? Two y plus y square is equal to y plus one. अब ये टू वाई तो ऐसे ही रहा, ये प्लस वाई स्क्वायर भी ऐसे ही रहा, ये प्लस वाला वाई इस तरफ़ आ गया तो कितना हुआ? माइनस वाई, प्लस वन इस तरफ़ आ गया तो कितना हुआ? माइनस वन, यहाँ कितना बचा? ज़ीरो। ओके, सो ये प्लस वाला y square as it is, मुझे शायद यहाँ लिखना चाहिए, प्लस वाला y square as it is, two y minus y कितना बचा? Plus y minus one is equal to, हम मेहनत किस लिए कर रहे हैं? Y पता करने के लिए। Y क्यों पता करना है? क्योंकि y actual में सीडी सर्किट का इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है और हमको वही पता करना है। तो चलिए शुरू करते हैं y की वैल्यू। तो y की वैल्यू कितनी होगी? वही यही फॉर्मूला दोबारा रिपीट होगा। बताइए थोड़ा सा तेज, minus b plus minus under root, b की वैल्यू कितनी है? One square minus four into one into c की वैल्यू कितनी है? Minus one divided by two into a, a का वैल्यू कितना? वन। सॉल्व करते हैं इसको तो कितना हो जाएगा? Minus one plus under root, हाँ जी कितना होगा? वन का स्क्वायर वन, ये four into one, four one जा फोर होगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो one plus four divided by two, that gives four plus one कितना, under root five, sorry minus one को मैं बाद में लिखता हूं, ये कितना बन गया अंडर रूट, मुझे फाइव लिखना भी नहीं आ रहा, अंडर रूट फाइव, और ये माइनस वन को मैं यहां लिख लूं डिवाइडेड बाय टू, ये क्या आ गया हमारा y, y बोले तो क्या आर सी डी, क्या मेरे पास थोड़ी जगह है, तो R A B is equal to X is equal to how much, one plus root five by two, इसको क्या मैं ऐसा लिख सकता हूं root five plus one by two, और आर सी डी का वैल्यू कितना आया, R C D is equal to Y is equal to root five minus one by two. Option check करें, पहला R A B is equal to R A C, क्या दोनों का रेजिस्टेंस ए सी, ए सी नहीं, sorry sorry, this is not A C, this is C D. R A B is equal to R C D, क्या दोनों बराबर है? नहीं, तो ऑप्शन ए करेक्ट नहीं हो सकता। R A B, R A B का value root three plus one ohm है, नहीं। आर सी डी का value root five plus one ohm है, नहीं, उसके डिवाइड में टू आना चाहिए, नहीं, ये तो है ही नहीं। R A B is greater than R C D, क्या ये ऑप्शन सही है? तीन गलत हो गए तो एक तो सही होना ही है, लेकिन फिर भी हम उसको चेक करेंगे। आर ए बी का वैल्यू रूट फाइव में वन ऐड करो और यहाँ रूट फाइव में से वन माइनस करो, तो यहाँ पे न्यूमिनेटर की वैल्यू छोटी है, जब न्यूमिनेटर छोटा है तो आंसर भी छोटा ही होगा। इसका मतलब यहाँ पे न्यूमिनेटर बड़ा, तो क्या हम लिख सकते हैं कि R A B is greater than R C D, जिधर बड़ा उधर बड़ा, तो आर ए बी की वैल्यू बड़ी होंगी as compare to R C D के। क्या ये क्वेश्चन समझा? सबको समझा? ये आसान नहीं था, बिल्कुल भी आसान नहीं था। इसमें कुछ ट्रिक्स है। सबसे पहले आपको ना कौन सी ब्रांच रिपीट हो रही है वो आपको आइडेंटिफाई करना है, और आइडेंटिफाई करते वक्त इस बात का ध्यान रखना कि हमारे मेन सर्किट में कितने रेजिस्टेंस हो, दो रेजिस्टेंस बाकी रहे। आप जो ब्रांच सर्किट से निकाल देंगे उसका रेजिस्टेंस भी सर्किट के टोटल रेजिस्टेंस के ही बराबर होगा। जो ब्रांच अगर आप निकाल रहे हैं उसका रेजिस्टेंस एक्स है तो टोटल सर्किट का भी एक्स ही होगा। क्यों? क्योंकि इन्फिनाइट लैडर का केस है, ठीक है ना, इन्फिनाइट लैडर का केस। ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको आगे में मिलेंगे, तो ये एक शॉर्ट ट्रिक आप समझ सकते हैं कि बचे हुए पोर्शन को निकाल देना, वहां पे एक्स कंसीडर करना। क्या ये क्वेश्चन सबको आगे समझ में? इसको और एक बार बताना है या आगे बढ़ना है?